आप आश्वस्त रहिए, आज के बाद ये चैप्टर आपको पढ़ने का मन करेगा और कंफ्यूजन से बचने का रास्ता एक आपको मिलना शुरू हो जाएगा। तो इसी पर चर्चा करने जा रहे हैं कि सेल क्या है। अब देखिए, जैसे ही नाम आता है सेल का, सेल का नाम आते ही एक बात दिमाग में आ जाती है कि ये तो माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। डेफिनेटली आपने माइक्रोस्कोप के बिना सेल की कल्पना नहीं की होगी, लेकिन मैं आपसे पूछता हूं कि क्या आपने कभी नेकेड आई से कोई सेल देखा है? एक सेकंड के लिए विचार करिएगा, कोई भी सेल नेकेड आई से देखा है? नहीं आ रहा दिमाग में। कैसे देख सकते हैं? वो प्याज का छिलका निकाला था, उसमें से देखा था, और माइक्रोस्कोप पे रख के देखा था आपने, तो फिर कैसे कह सकते हैं कि नेकेड आई से देख सकता है? लेकिन <clears throat> अगर आप ग्रामीण परिवेश से संबंध रखते हैं, गांव से थोड़े बहुत जुड़े हुए हैं और इस दीन दुनिया से भी जुड़े हुए हैं, तो आपने कभी सेल नेकेड आई से देखा है, ये आपको थोड़ी देर में समझ आने वाला है। देखिए, सेल का मतलब, पहले हम सेल की चर्चा कर लेते हैं कि सेल है क्या और इसके बारे में हम इसे क्या कहते हैं। तो दो लाइन में पहले ये बात तो खत्म ही कर लें, क्योंकि पता नहीं कौन सा आसान क्वेश्चन भी आ जाए और कठिन क्वेश्चन भी आ जाए। एक परंपरा रही है, सिलेक्शन उसी का नहीं हो सकता जिसका आसान क्वेश्चन गलत हो गया। ध्यान रखिएगा, जो आपके लिए आसान है वो दूसरों के लिए भी आसान है, और आसान चीज कोई गलत नहीं करता। लेकिन जो आपके लिए कठिन है वो दूसरों के लिए भी कठिन है। तो आपसे अगर गलती हो सकती है तो दूसरों से भी हो सकती है। तो इसलिए ध्यान रखें कि सरल प्रश्न किसी भी सूरत में गलत करके न आए। तो देखिए, सेल क्या है? सेल के बारे में दो बातें कहते हैं कि ये संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। पहली चीज, cell is the structural unit of life. Structural unit of life, पहली बात कह रहे हैं कि ये लाइफ की स्ट्रक्चरल यूनिट है, और दूसरा कह रहे हैं फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ। तो structural and functional unit of life cell है। <clears throat> जरा इसका मतलब भी समझ लेते हैं कि स्ट्रक्चरल यूनिट क्यों है और फंक्शनल यूनिट क्यों है। तो संरचनात्मक इकाई माने एक ईंट को कंपेयर कर लिया सेल से, इतना तो सबने पढ़ लिया, जरा कंपेयर तो करो।
ईंट में क्या होता है? लंबाई, चौड़ाई और मोटाई या ऊंचाई। और एक मकान जो बनाते हो इस ईंट से, उसमें भी यही होता है। तो यानी जो संरचना ईंट की रही, वही संरचना आपके मकान की हो गई। ठीक? दूसरी तरफ़ क्रियात्मक इकाई, एक ईंट आपने ले लिया और इस ईंट के पार आप रोशनी डाल रहे हैं कि दूसरी तरफ़ भी रोशनी चली जाए, या पानी डाल रहे हैं, चला जाए, हवा, या फिर आपने प्रयास किया कि जो है आप यहाँ से आर पार देख ही लें कुछ तो उस ईंट के आर पार तो नहीं हो सकता ये संभव। न तो पानी इसके आर पार जाएगा, न तो हवा और ना ही कोई और चीज़। तो धूल, धुआँ, इन सब चीज़ों से बचाव ही तो हम मकान बना के अपने लिए करते हैं। <clears throat> तो ये जो सारी, सॉरी, ये जो सारी चीज़ें हैं, इन सारी चीज़ों को आपको समझना होता है कि संरचनात्मक इकाई क्यों है और क्रियात्मक इकाई क्यों है। क्यों? यह है क्रियात्मक इकाई। पहले यहाँ लिख देता हूँ। क्रियात्मक, फंक्शनल यानी कि क्रियात्मक यूनिट तो इकाई को ही कहते हैं, स्ट्रक्चरल यानी संरचनात्मक, ये हो गया, ये हो गई। अब दूसरी बात, आप समझे कि जितने भी फ़ंक्शंस बॉडी करती है, डाइजेशन, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, सर्कुलेशन, ये सारे फ़ंक्शंस ये सेल भी करती है, इसीलिए ये फंक्शनल यूनिट है। ठीक है? तो any structure formed by the body और इन द बॉडी, जो भी शरीर के अंदर रचना बनी है शरीर में, वो सारी रचनाएँ बिना कोशिका के संभव नहीं है। बता चुका हूँ, कोशिका, ऊतक, अंग, फिर उसके बाद <clears throat> जो है ऑर्गन सिस्टम यानी अंग तंत्र, ये सारी चीज़ें क्रम से होती हैं। तो इसी चीज़ को आप समझे कि बिना कोशिका के कोई रचना नहीं होगी और बिना कोशिका के कोई क्रिया भी नहीं होगी। जो भी क्रिया आप करते हैं, आप सांस लेते हैं, ऑक्सीजन यूज़ करते हैं, वो सब भी कोशिकाएँ कर रही हैं। तो संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है, ये बात बताई श्लीडन और स्वान ने। लेकिन यहाँ पर बात पूरी नहीं हुई सेल थियरी की। सेल थियरी की बात इसके आगे आती है। इसके आगे क्या आती है कि इसके बारे में एक बात और कही आर वर्षाव साहब ने, जिसे हम रुडोल्फ विर्चोव के नाम से भी पढ़ सकते हैं। जो उच्चारण करते बने वो उच्चारण करो। अगर स्पेलिंग के गलत होने का डर है तो प्रोनाउंसिएशन अपने हिसाब से करो।
कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। प्रोनाउंसिएशन मदर टंग पे डिपेंड करती है, आपकी मातृभाषा पर निर्भर करती है। अगर आप स को फ बोलते हैं तो सही को फही फही कहेंगे आप, कोई दिक्कत नहीं है। बस एक चीज बना लीजिए कि उससे अगर आपकी स्पेलिंग सही होती है तो आप प्रोनाउंस करिए, ठीक है। <clears throat> फिर आप बाद में स्वयं सुधार कर लेंगे जरूरत के हिसाब से, जहाँ जरूरत होगी आपको। तो आर विर्चो साहब ने क्या बोला, ओमिनिस सेलुला ई सेलुला, ओमिनिस सेलुला ई सेलुला, मतलब कि किसी भी नई कोशिका का निर्माण पहले से उपस्थित कोशिका से ही होगा, अदरवाइज नहीं। लेकिन फिर वही इवोल्यूशन में जाएँगे तो फिर थोड़ा सा कंट्रास्ट शुरू हो जाता है कि पहली कोशिका कहाँ से आई, वही मुर्गी बना कि अंडा बना, वो बाद में देख लेंगे, इवोल्यूशन में समझा देंगे आपको। अभी यहाँ पर केवल इतना जानिए कि क्या चीज है। तो ओमिनिस सेलुला ई सेलुला, ये बात हो गई, मतलब each new cell arise from pre existing cell, हर नई कोशिका पहले से उपस्थित कोशिका से निर्मित होती है। तो each new cell arise from pre existing cell, ये चीज हुई। तो अब ये दोनों मिला करके आपकी सेल थियरी कंप्लीट होती है। अब जा करके सेल थियरी, इससे पहले आपकी ये सेल थियरी कंप्लीट नहीं हो रही है जब तक आप इस बात को, नीचे वाली बात को इसमें ऐड नहीं कर देते। श्लीडन एंड श्वान, ये दो लोगों ने तो कहा ही था अपनी बात को, लेकिन इसके बाद ये बात जब जुड़ी तब जाके कोशिका संपूर्ण हुई। अब आपको बहुत सारी और बातें हैं, उनको मैं थोड़ा सा स्किप करूँगा यहाँ पर कि कोशिकाएँ कितने तरह की हो सकती हैं, जैसे प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक है, या जो है कोशिका की साइज क्या होती है, वो सब चीजें। तो दो लाइन में ये बात बता करके मैं मूल तत्व पे आना चाहता हूँ कि कोशिका चैप्टर या टॉपिक जो है उसकी हर बात आप पहले एक बार सेटअप कर लें अपने दिमाग में। तो वहाँ पर मेरा काम है, मैं बेसिकली स्टडी या लर्निंग स्ट्रेटेजी की बात कर रहा हूँ आपके साथ, लेकिन टॉपिक में ये जो बात कही है यहाँ से भी प्रश्न बने हैं आपके और, और भी क्लिष्ट प्रश्न बन सकते हैं इसी से, वो हम आपको दिखाएँगे नमूना समय समय पर। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। इस सेल के बारे में कहा गया कि जो है cell varies by size and shape.
अब यही मैं आपको उस प्रश्न का उत्तर देने जा रहा हूँ जो मैंने कहा था आपसे कि आपने नेकेड आई से बिना माइक्रोस्कोप के कभी सेल देखा या नहीं देखा। तो देखिए, यहाँ पर साइज़ की बात करें तो यहाँ पर जो है लगभग 0.1 माइक्रोमीटर के आसपास आपको माइकोप्लाज्मा मिल जाएगा, जिसे आप स्मॉलेस्ट सेल कहते हैं। ठीक? लार्जेस्ट सेल की जब बात आती है तो आप कहते हैं ऑस्ट्रिच एग। तो ऑस्ट्रिच एग जो है लगभग 12 से 15 सेंटीमीटर के आसपास इसका डायमीटर हो सकता है ऑस्ट्रिच एग। इसी तरह से आपके न्यूरॉन्स हो सकते हैं लगभग वन मीटर के आसपास तक। ये चीज़ें लगभग में रहेंगी, अप्रोक्सीमेट में रहेंगी। अब जो बात कर रहा था लार्जेस्ट सेल की, यही कंसंट्रेट कर लीजिए। ऑस्ट्रिच का एग, शुतुरमुर्ग का अंडा, एक कोशिका है, ये तो आप रट के बैठे हैं ना, खूब रटा है। सबसे बड़ी सेल ये, सबसे छोटी सेल ये, तो इसके बाद ये, तो इसके बाद ये। तो बच्चे जब ऑस्ट्रिच का अंडा एक सेल हो सकता है तो मुर्गी का अंडा, संडे या मंडे रोज खाएँ अंडे, तो क्या खाया? सेल नहीं था। तो सेल तो है ना। तो अगर ऑस्ट्रिच का एग एक सेल हो सकता है तो दूसरे ऑर्गेनिज्म का एग भी सेल क्यों नहीं हो सकता? इसको स्पष्ट कर लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> और अगर नहीं हो सकता है तो क्यों नहीं हो सकता, और है तो फिर आपने नेकेड आई से क्यों नहीं देखा? चलिए, आप कहेंगे एक अंडा बता दिया, बहुत हो गया, और कुछ नेकेड आई से देखा है? बिल्कुल देखा है। चलिए बताता हूं। नेकेड आई से आपने बहुत सारे और सेल्स देखे हैं। आपने नाम सुना होगा सन हेम्प का। सन हेम्प, सन हेम्प यानी कि Branium nivea fibre, Branium nivea fibre ये जो होती है। इसके अलावा आपने नारियल देखा है, उसके रेशे निकालते हैं, तो फाइबर ऑफ दैट कोकोनट, यानी कोकोनट फाइबर कह लीजिए, कोकोनट फाइबर। और आपको बताएँ, अच्छा, ये सनहेम्प आपको ध्यान नहीं आ रहा होगा कि कहाँ से मिला ना। गाँव में एक चीज होती है, सन बोलते हैं इसको, सनई या सन बोलते हैं। इसी से वो रस्सी बनाते हैं, उस रस्सी से जानवर को बांधने वाली चीजें भी बनती हैं और उसी रस्सी से जो है बीना जाता है खटिया, जिस पर वहाँ लोग सो लेते हैं। ठीक है, और भी बहुत सारे काम, मतलब रस्सी का जो काम कर सकते हैं वो सब। तो ये एक एक रेशा तकरीबन एक एक मीटर लंबा होता है। इसके अलावा मैराइन एल्गी है कुछ, मैराइन एल्गी ये भी आपको नेकेड आई से दिख सकती हैं। तो ये अप्रॉक्सीमेट वन मीटर या उससे ज्यादा की हो सकती हैं और आपने ये सब नेकेड आई से ही देखा है। तो जरूरी बात क्या है कि विषय को जानना नहीं है, सिर्फ पढ़ना रटना नहीं है, उसको आत्मसात करना है। तो उसके साथ जुड़िए विषय के साथ, वो आपको बहुत कुछ देगा। तो खैर ये कुछ बातें हुई। बात करते हैं अगर शेप की, तो शेप के नाम पर भी सेल वेरी कर सकती है। वेरिएशन जो होगा, वेरिएशन एज पर नीड होती है, as per need of cell. ठीक है, अब यहाँ भी मैं बहुत आपका समय नहीं लूँगा, मैं भी इसको इमीडिएट कंक्लूड करने जा रहा हूँ कि भाई जैसी जरूरत है, जैसे आपका आरबीसी है, एग्जाम्पल आरबीसी बाइकॉनकेव टाइप का है ताकि लुढ़क सके आराम से और चीजों को कैरी ऑन कर सके बॉडी के एक से दूसरे पार्ट में। या आपके न्यूरॉन्स को देखिए, ये न्यूरॉन्स अब न कॉन्केव न कॉन्वेक्स, सीधे सीधे फाइब्रस टाइप के हो गए, ब्रांच हो गई इनके अंदर, स्टार लाइक कह लीजिए। ठीक है, इसी तरीके से आपके मसल्स हैं, वो स्पिंडल शेप हो गए। अब इस तरह से वेरिएशंस मिलते चले जाएँगे, लंबे spindle shape, irregular shape, amoeba ले लीजिए, अमीबा की इर्रेगुलर शेप। इसी तरीके से अगर आप देखें तो पैरामीशियम है, चप्पल के आकार का पैरामीशियम, स्लीपर शेप, देखें ये कुछ इस तरह से।
ये स्लीपर शेप अप्रॉक्सीमेटली, और अमीबा आप जानते ही हैं। तो मतलब ऐसे मसल्स की अगर बात करें तो स्पिंडल शेप अप्रॉक्सीमेटली कुछ इस तरीके से, तर्क रूप जिसको कहते हैं आप लोग, ठीक है, तो ऐसे आपके बन जाते हैं कई बार। तो ये सब हो गए। तो कहने का मतलब जैसी रिक्वायरमेंट बॉडी की होगी वहां पर उसके हिसाब से सेल्स का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। अब आपके PGT या TGT से रिलेटेड एक प्रश्न पर आते हैं और उससे पहले आपसे एक प्रश्न पूछ लेते हैं कि क्या आप बता सकते हैं कि कुल कितने सेल ऑर्गेनेलीज के नाम आपको याद हैं? तकरीबन 10 का नाम आप बिना अटके, बिना ए बै कै करके सोचे हुए अगर आप बोल सके 10 नाम तो बड़ा अच्छा होगा और मुझे लगेगा कि हाँ ठीक है, आपको ये कम से कम 10 नाम तो याद है। जरा सोच के देखिए। और हम उसी चीज पर आ रहे हैं कि आज आपको सारे सेल ऑर्गेनेलीज के नाम जितने इंपॉर्टेंटली जरूरी हैं, इंपॉर्टेंट हैं बहुत ज्यादा और बहुत जरूरी भी हैं, आपको जानना चाहिए और वो सब आपको याद करवा देंगे। जरा सा सोच करके देखिए, तब तक हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो सेल ऑर्गेनेलीज की बात करने से पहले पहले तो ये बता दें कि सेल में होता क्या-क्या है मूल रूप से। जिस तरीके से इवोल्यूशन हुआ उसी तरह से सेल को देख लेते हैं। तो साथियों आइए चर्चा करते हैं सेल एंड सेल ऑर्गेनेलीज पर। सेल क्या होता है आप जानते ही हैं, बता चुका। अब बात करते हैं ऑर्गेनेलीज। ऑर्गेनेलीज का मतलब होगा सीधे-सीधे पार्ट्स। बड़े शरीर के केस में ये ऑर्गन कहा जाता, जैसे हमारे शरीर में हाथ, पैर, नाक, कान, मुंह, पेट, स्टमक, लीवर, ये सब ऑर्गन कहे गए। साथ मिल गए तो ऑर्गन सिस्टम हो गए। अब यहां पर क्या है कि सेल ऑर्गेनेलीज इसलिए कहा गया क्योंकि सेल ऑलरेडी माइक्रोस्कोपिक है और वो बेसिक है, स्ट्रक्चरल यूनिट है, फंक्शनल यूनिट है, उसी से मिलके सब कुछ बना है, ऑर्गन भी उसी से मिलके बना है, तो उसके पार्ट को यहां ऑर्गन कहना, इसलिए यहां पे एक शब्द है ऑर्गेनेलीज, ठीक है। तो सेल के पार्ट्स की बात कर रहे हैं, तो सेल और उसके पार्ट्स को समझने के लिए हम थोड़ा सा एक डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन यहां देने की कोशिश करेंगे और आप समझिएगा कि ये सेल के इवोल्यूशन को भी दर्शाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि सेल के इवोल्यूशन को भी दर्शा रहा है और फिर सेल के पार्ट्स भी आपको आज लर्न करा दूंगा। जो भी 8-10 नाम आपको याद हो, मुझे नहीं लगता कि बहुत सारे पार्ट्स ऑर्गेनेलीज के नाम याद होंगे आपको, लेकिन विश्वास रखिए इस टॉपिक के खत्म होते होते वो सारे नाम लर्न हो जाएंगे। देखते हैं जल्दी से। <clears throat> मान लीजिए कि एक आपने कोई ब्रेड का पीस ले लिया है, उसको मैं नहीं बना रहा हूँ ब्रेड पीस को, क्योंकि देखिए, और आपने क्या किया कि उस ब्रेड पीस के साथ यहाँ पर सपोज़ करिए कि यहाँ कोई एक गोल ब्रेड का पीस है, ठीक है, और उस बंद जिसको बोलते हैं उसके ऊपर आपने अपना सॉस पूरा उड़ेल दिया। सपोज़ करिए ये सॉस है, आपने गिरा दिया, पूरा इस तरह से ये फैल गया। ब्रेड है, ब्रेड इनविजिबल है फ़िलहाल आपके लिए, आप कुल मिला के बर्गर बना रहे हैं, अच्छी क्वालिटी का बनाएँगे, हेल्दी रहेगा काफी। तो ये एक ब्रेड ले लिया, उसके ऊपर आपने सॉस गिरा दिया पूरी तरह से। अब आपको क्या लग रहा है कि ये सॉस यहाँ से फ्लो आउट कर जाएगा, बह जाएगा, नीचे गिरेगा, आपको रोकना है। तो रोकने के लिए एक खरबूजा ले लीजिए, खरबूजा समझते हो, छोटा वाला, ठीक है। तो उसको आपने गोल स्लाइस काट लिया और उस खरबूजे का गोल स्लाइस ले करके आपने क्या करना है कि इसके चारों तरफ़ एक बाउंड्री लाइन कर देना है, माने इसको ऐसे इसके ऊपर रख देना है, ठीक है। तो ये लीजिए, आपने एक खरबूजा ले लिया और उसको काट करके यहाँ पे जब आपने ऐसे रखा तो ये इस तरह से इसका एक तरह का बॉर्डर बन गया ये, ठीक है, ये हो गया। अब आपको अभी भी लग रहा है कि ये चीजें गड़बड़ हो सकती है, दिक्कत हो सकती है, तो चलिए इनका हम नामांकन भी करते चलेंगे। लेकिन पहले देखिए कि अगर ये लग रहा है कि अभी भी ये फ्लो आउट करके बाहर जा सकता है जो आपने सॉस डाला है खरबूजे ब्रेड के ऊपर, तो आप ककड़ी वगैरह ले सकते हैं और उसके छोटे-छोटे पीसेस काट के यहाँ रख सकते हैं। तो देखिए वो अगर यहाँ पर रखेंगे काट करके तो वो कैसे दिखेंगे वो जरा सा देख लेते हैं। तो ये ऐसे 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 ऐसे, ये आपको क्या दिख रहा है? सबसे पहले क्या बन रहा है? प्रोटोप्लाज्म बना। सबसे पहले क्या बना? प्रोटोप्लाज्म। तो फ़र्स्ट जो बना यहाँ पे ये बना प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म। और उसके बाद क्या बना? प्रोटोप्लाज्म के बाद आपने देखा कि सेल मेम्ब्रेन बना, ये रहा सेल मेम्ब्रेन या सीएम, सेल मेम्ब्रेन। फिर क्या बना? फिर ये बना सेल वॉल। मैंने कहा मैं ओवरऑल सेल की बात कर रहा हूं, इसको पढ़ते पढ़ते खत्म होते होते टॉपिक हम लोग खुद ही जान जाएँगे कि प्लांट सेल में क्या होता है क्या नहीं, एनिमल सेल में क्या होता है क्या नहीं, और तमाम चीजें। तो यहाँ पे ये सेल वॉल हो गया। अब हमें लग रहा है कि परफेक्टली हमारा बर्गर तैयार हो रहा है ये, और अब हमको क्या करना है, एक न्यूक्लियस तो बना ही नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि न्यूक्लियस के बिना सेल पहले बना था।
पहले जो सेल बनी उसमें न्यूक्लियस नहीं था। तो अब न्यूक्लियस को शो करने के लिए आप यहाँ पर खीरे का गोल स्लाइस ले सकते हैं और उसको लेके यहाँ पे बीच में डाल दीजिए। तो खीरे का गोल स्लाइस लेने के लिए हम एक अंदर की तरफ भी कुछ रख देते हैं इसी तरह से, ठीक है। ये लीजिए, इसको थोड़ा सा मोटा हल्का सा कर दे रहे हैं ताकि आपको दिखे। लेकिन आपको पता है न्यूक्लियस भी डिसकंटिन्यूअस होता है, उसका भी मेम्ब्रेन, तो उसको भी यहाँ पे थोड़ा सा उसी तरह से बना लेते हैं। तो मान लीजिए ये बना, फिर ये बना, ये बना और फिर ये बना। तो ये हो गया न्यूक्लियस। इसको हमने क्या कहा? न्यूक्लियस। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि पहले प्रोकैरियोटिक सेल बनी, फिर यूकैरियोटिक सेल बनी। अगर इस पर आपका ध्यान रहा तो आपको ये सीक्वेंस तो कम से कम पता ही रहना चाहिए। चले अब क्या करना है, एक चेरी वेरी कुछ ले लो बीच में और उसको डाल दो, ठीक है। कुछ चेरी वेरी लेकर के डाल दिया बीचों बीच, तो ये हो गया न्यूक्लियोलस, यानी न्यूक्लियस का बच्चा, ठीक है। तो ये क्या हो गया? न्यूक्लियोलस, यानी न्यूक्लियस का बच्चा। तो इतने मिनिमम स्ट्रक्चर तो एटलीस्ट होने ही चाहिए। अभी भी आपका बर्गर पूरी तरह तैयार नहीं हुआ, थोड़ा सा और काम कर लेते हैं यहाँ पर और देख लेते हैं कि इसमें हम कुछ और क्या डाल सकते हैं। तो हम ज्यादा कुछ तो नहीं, कुछ काजू बादाम इस्ता पिस्ता रिश्ता जो भी डालना चाहें आप यहाँ पर, कुछ चीजें यहाँ पर आप ऐड कर दें। जो भी चीजें आप ऐड कर रहे हैं वो सब बाकी के सेल ऑर्गेनेलीज हो गए। कुछ स्पष्ट अगर हो रहा हो तो ये समझ लीजिए कि साइटोप्लाज्म और प्रोटोप्लाज्म में अंतर क्या हो सकता है। देखिए, पहले प्रोटोप्लाज्म बना था, फिर बाद में ये न्यूक्लियस बना। पहले प्रोटोप्लाज्म ये फर्स्ट बना, फिर ये न्यूक्लियस आके बना। इसका मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि प्रोटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म में कुछ डिफरेंस भी होगा। बहुत थोड़ा सा इंफॉर्मेशन आप पढ़ करके बगल हो जाते हैं और दिक्कत आती है। तो यहाँ पर एक प्रश्न फिर से है जो जटिलता की तरफ जाता है, गहराई की तरफ जाता है। तो जो बाहर की तरफ बचा, जैसे ही न्यूक्लियस बना वैसे ही प्रोटोप्लाज्म दो हिस्से में डिवाइड हो गया। जरा देखिए कौन कौन से हिस्से थे। एक न्यूक्लियस के अंदर जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और आ, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के द्वारा ढका है, तो ये जो हिस्सा है इस हिस्से को आप क्या कहेंगे? यहाँ पर जो है ये, इसका नाम जो होगा <clears throat> वो हो जाएगा, चूँकि न्यूक्लियस के अंदर है इसलिए इसका नाम न्यूक्लियोप्लाज्म होगा। ठीक है, एक मिनट, ये शायद कम दिख रहा होगा।
ठीक है, मैं दूसरी पेन ले लेता हूं आपके लिए। ये हिस्सा जो न्यूक्लियस के अंदर है ये हो जाएगा न्यूक्लियोप्लाज्म, और ये हिस्सा जो न्यूक्लियस के बाहर है यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से लेकर के सेल मेम्ब्रेन के बीच में है, ठीक है, ये हिस्सा कहलाएगा आपका साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म। और ये दोनों हिस्से मिलकर के कहलाएंगे प्रोटोप्लाज्म। ठीक है, यहां एक शब्द और बताता हूं आपको, बहुत मजेदार है। आपसे पूछूं मैं एक प्रश्न कि व्हाट इज प्रोटोप्लास्ट, प्रोटोप्लास्ट क्या होता है? अब आप कहोगे कि प्रोटोप्लास्ट नहीं सर, ये तो प्रोटोप्लाज्म होना चाहिए था। मैं लिखा हूं भाई प्रोटोप्लाज्म, ठीक है, यहां लिखा हूं, यहां भी लिखा हूं। तो मैंने प्रोटोप्लास्ट अगर पूछा है तो इसका मतलब कुछ होगा ना, और क्वेश्चन का हिस्सा है ये। बस यही सारे थोड़े थोड़े अंतर हो जाते हैं जैसे ही आपकी स्टडी का लेवल उठता है। लेकिन उठेगा कहां से भैया? जमीन से ना, डाउन टू अर्थ होके ही तो अप करेंगे। तो इसलिए आपको बेसिक्स लेकर के चलने पड़ेंगे, पहले बेसिक्स, उसके बाद स्पेसिफिकेशन। ठीक है, तो बर्गर बन गया, समझ में आ गया सेल के पार्ट्स कौन कौन से। सबसे बाहर की तरफ सेल वॉल, ठीक है, आप चाहो तो लगे हाथ लिख लो इन प्लांट्स ओनली, आपका मन कर रहा है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अभी बहुत कुछ पढ़ेंगे सेल वॉल के बारे में, आप डिटेल पढ़ेंगे। इतने सारे फंक्शन है कि आप गिनते रहेंगे सेल वॉल के ही। सेल मेम्ब्रेन के भी बहुत सारे फंक्शन है, मगर वो सब ठीक है करेंगे समय के साथ। तो कुल मिला के ये बात आपको समझ में आ गई। अब हम इसी चीज को एक चार्ट में करते हैं, नेक्स्ट करके जरा देखते हैं कि कुल मिलाकर के हमारे पास एक हुआ सेल, और इस सेल के अंदर सबसे बाहर क्या हुआ, सेल वॉल, और इस सेल वॉल के बाद जो सबसे उसके तुरंत बाद आया वो आया सेल मेम्ब्रेन, सीएम लिख दे रहा हूं, आपकी बार समझ लेंगे, ठीक है। इसके बाद आया आपका प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म, और आपको पता है ये प्रोटोप्लाज्म क्या हुआ, प्रोटोप्लाज्म फिर से डिवाइड हो गया, किसकी वजह से, न्यूक्लियस बना यहां पर। जैसे ही न्यूक्लियस बना तो न्यूक्लियस बनने के बाद उसके साथ उसके अंदर आ गया न्यूक्लियोप्लाज्म और न्यूक्लियोलस। तो न्यूक्लियस के अंदर आ गया न्यूक्लियोलस, जो अभी हमने फिगर बनाया था, न्यूक्लियोलस, और उसके अंदर का फ्लूइड मटेरियल न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म। जरा आगे देख लें, न्यूक्लियस तो एक तरफ था, बाहर की तरफ क्या बचा, बाहर की तरफ जो बचा वो क्या था, साइटोप्लाज्म। तो यहां पे साइटोप्लाज्म हो गया।
अब थोड़ा सा देखें कि ये बनने के बाद, ठीक है, तो ये न्यूक्लियोप्लाज्म हो गया और साइटोप्लाज्म हो गया। अब इनको हम जरा सा सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। अगर ये दोनों को मिला दिया तो क्या कहलाएगा? अभी अभी आपने सीखा क्या कहलाएगा? प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म। और इसी प्रोटोप्लाज्म के पास क्या है? हैज सेल ऑर्गेनेलीज, कोशिकांग जिसे कहते हैं। तो इसी जीव द्रव्य के पास सारे के सारे कोशिकांग हैं। अब ये कोशिकांगों को पढ़ने के तरीके पर आ जाइए। मैंने कहा था दस कोशिकांगों के नाम अगर आप बता पाएंगे एक साथ तो मुझे खुशी होगी, बिना अटके बिना ए बै के किए अगर आप बता लेते हैं ना तो समझिए आप बहुत अच्छा जानते हैं। लेकिन ये संभव ही नहीं है। जरूरी क्या है ना कि जैसे ही क्वेश्चन आपको दिखाई पड़े, आपके ब्रेन में उस चैप्टर का नाम, फिर हेडिंग का नाम, फिर उस जगह लिखे हुए कंटेंट, वो एकदम से दिखने चाहिए दिमाग में। और वो करने के लिए पढ़ने का एक अंदाज आपको सेट करना पड़ेगा कि चीजें याद कैसे रहें। तो सेल ऑर्गेनेलीज के बारे में अगर बात करें तो यहां से अब जो बात बताने जा रहा हूं उस पर एक क्वेश्चन आया हुआ है आपके TGT PGT में कि इसमें से कौन सा सेल ऑर्गेनेलीज नॉन मेम्ब्रेनस है, या पूछ लेते हैं कि इसमें से कौन सा ऑर्गेनेलीज मेम्ब्रेनस हो सकता है। तो अब यहां पर हम सेल ऑर्गेनेलीज को क्लासिफाई करने जा रहे हैं और हम अपने तरीके से इसे क्लासिफाई करके आपको इसलिए दे रहे हैं क्योंकि इस तरीके के प्रश्न बने हैं, और जब एक प्रश्न यहां से बना है इस तरीके पर तो और भी प्रश्न बन सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, इस सेल ऑर्गेनेलीज की बात हम कर रहे हैं तो इसको हम नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं, ठीक है। सेल ऑर्गेनेलीज, सेल ऑर्गेनेलीज, इसको आप कुछ कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहली category membranous cell organelles, membranous cell organelles, कलाबद्ध कोशिकांग, कलाबद्ध कोशिकांग, कलाबद्ध मतलब फल का नाम ले लेते हैं आपके लिए। मान लीजिए कोई एक फल है जिसको हम कोशिका मान ले रहे हैं, या उसको हम कोशिकांग ही मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए। तो फल है और वो एक कोशिकांग है, और तो फल कितने तरह के हो सकते हैं? छिलके के आधार पर बात करें, एक जिसमें से छिलका निकलता है और दूसरा जिसमें से छिलका नहीं निकलता। सेब है, छिलका निकल सकता है, चलिए ठीक है। संतरा छिलका निकालते हैं, मौसमी निकालते हैं, अंगूर छील के खाते हो? नहीं ना, बस तो ऐसे ही, लेकिन छिलका तो है ना, कवर है। तो हम इसी तरह के मेम्ब्रेन की बात कर रहे हैं। आपके दिमाग में ये ना आए कि बिना मेम्ब्रेन का कोई पार्ट होगा, नहीं, सेल मेम्ब्रेन बना ही इसीलिए उसी का एक फंक्शन है कि जितने भी मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज है उनके चारों तरफ मेम्ब्रेन बनाई जाए ताकि उनकी आइडेंटिटी बनी रहे। तो यहां पर हम बात कर रहे थे मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज, यानी जिनके चारों तरफ मेम्ब्रेन अवेलेबल होते हैं। मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज को भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। इसको हम दो पार्ट में कौन से डिवाइड कर सकते हैं तो जरा देख लीजिएगा। एक हो सकता है यूनिट मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज, हम इसको एमसीओ कर दे रहे हैं मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज को। तो यहां पे हमारा हो गया यूनिट, माने सिंगल मेम्ब्रेन है मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज, और दूसरा double membranous cell organelles, double membranous cell organelles. अब कह रहे हैं इसके बारे में जानने के लिए कि इसमें कौन-कौन से हो सकते हैं, तो इसके एग्जाम्पल जरा सा देख लीजिए और इसके भी देख लीजिए। तो यूनिट मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज की जब बात करेंगे तो इसमें आपके पास आ जाता है वैक्यूल और आ जाता है लाइसोसोम, और इसमें आप ले सकते हैं कुछ और नाम वैक्यूल लाइसोसोम के अलावा। यूनिट मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज की जब हम कैटेगरी बताते हैं तो उसमें आप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या गोल्जी बॉडी भी है। अच्छा, आपको बता दूं ये दोनों चीजें साथ में तुलना करके पढ़नी चाहिए, साथ में कंपेयर करके पढ़ेंगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी को। और इतनी ज्यादा इन लोगों में समानताएं हैं, इतनी ज्यादा मित्रता है ना कि ये कभी-कभी एक दूसरे का काम भी कर देते हैं। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन भी आए हैं आपके यहाँ जिसमें पूछा गया है कि ये काम कौन करेगा, तो आपको पता लगा कि इसमें तो जो है मतलब इनमें से कोई एक है ही नहीं जिसका नाम आपने पढ़ा हुआ है, दूसरा है तो मार दीजिए दूसरे पे टिक, समझे। खैर वो बाद में। अब यहाँ पे जो डबल मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज हैं उसमें कौन-कौन से आ सकते हैं, तो वहां पे आप देख सकते हैं दो तीन नाम, जैसे कि एक जो है आपका माइटोकॉन्ड्रिया, आप सबको दिखा होगा माइटोकॉन्ड्रिया, Power house of the cell, जिसके बारे में आपको पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया जनरली कैसा होता है, मेम्ब्रेन्स बने हुए होते हैं। तो ये इसी तरीके से प्लास्टिड, जिसमें क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, इस तरह की चीजें सब आ जाएँगी। इसी तरीके से एक और नाम यहाँ पे हो सकता है माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड, और एक और नाम, तीसरा नाम आपको याद आ रहा है जिसके डबल मेम्ब्रेन हो, दोहरी भित्ति हो, नहीं याद आ रहा है? अरे अभी अभी बात की है भाई। अगला नाम न्यूक्लियस का आपके सामने बनाया गया था, मोटा सा होता है, ठीक है, ये भी डबल मेम्ब्रेनस होता है। तो चार और दो छह नाम याद कैसे करना है? मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेलीज की कैटेगरी में ये नाम है। आइए दूसरा बात करते हैं यहां पर। नेक्स्ट आपका non membranous cell organelles, non membranous cell organelles. अच्छा, एमसीओ लिखने के लिए कह दिया था तो वही कर लेते हैं, MCO, non membranous cell organelles. इसमें आप दो एक नाम केवल याद रख लें, ज्यादा नहीं। एक एग्जाम्पल आप याद रख लीजिए इसमें राइबोसोम्स का, यही क्वेश्चन था आपका, राइबोसोम्स, और दूसरा नाम न्यूक्लियस का बच्चा न्यूक्लियोलस, ये हो गया। तीसरी कैटेगरी है नॉन मेम्ब्रेनस कहिए या इसको पार्टिकुलेट सेल ऑर्गेनेलीज भी कहा गया है कहीं कहीं भाई, ये भी याद रखें, पार्टिकुलेट सेल ऑर्गेनेलीज, ठीक है, सीओ माने सेल ऑर्गेनेलीज। आगे पढ़ेंगे, क्रॉसिंग ओवर भी होता है सीओ से, वो सेल डिवीजन का पार्ट है, लेकिन बिना सेल को जाने सेल डिवीजन तक जाना ठीक नहीं है, इसलिए यहां पे। और तीसरी कैटेगरी है जो मैं आपको प्रीफर करता हूं कि आपको पढ़ना चाहिए, याद रखना चाहिए, वो है तीसरी कैटेगरी भैया, जिसको कहते हैं fibrillar cell organelles, fibrillar cell organelles. तो ये जो फाइब्रिलर सेल ऑर्गेनेलीज है ये धागे जैसे होंगे, फाइब्रस होंगे, ठीक है। और ये फिलामेंटस स्ट्रक्चर्स जो होंगे उसमें से कौन-कौन से हैं, फाइब्रिलर सेल ऑर्गेनेलीज के नाम यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो फाइब्रिलर सेल ऑर्गेनेलीज में आपके जो नाम यहाँ आ सकते हैं उसमें से आ सकता है आपका एक सीलिया और फ्लैजिला, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों के डिफरेंस भी मालूम होने चाहिए। एक बड़े ऑर्गेनिजम्स में, एडवांस ऑर्गेनिजम्स में भी पाया जाता है और दूसरा नहीं पाया जाता है, तो डिटेल स्टडी करेंगे। अभी फिलहाल हम जानकारी इकट्ठा करें। सीलिया एंड फ्लैजिला, तो ये दो नाम हो गए आपके पास। दूसरा हो गया सेंट्रोसोम। अब इसको पढ़े बिना आप सेल डिवीजन कैसे कर सकते हो?
सेंट्रोसोम को पढ़े बिना आप Cell Division कैसे पढ़ सकते हो भाई? यही तो अपोजिट पोल बनाएगा, दो विपरीत ध्रुवों का निर्माण करेगा जिसमें आधे क्रोमोसोम्स एक तरफ चले जाएँगे, आधे दूसरी तरफ चले जाएँगे। यही तो कैरियोकाइनेसिस है। तो ये काम बिना सेंट्रोसोम को पढ़े या जाने हो नहीं सकता, तो इसको पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा अभी नाम लिया मैंने क्रोमोसोम्स, जो आधे आधे बटेंगे, तो ये क्रोमोसोम्स ये भी इसी में आ जाएँगे, क्रोमोसोम्स। एक और चीज आप पढ़ सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं यहाँ पे, साइटोस्केलेटन। तो बहुत जेन्युइन चीज है लेकिन बहुत नॉर्मल है, बहुत स्पेसिफिक नहीं है, फिर भी आप नाम रख सकते हैं साइटोस्केलेटन। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको लगभग सारे नाम यहाँ पर स्पष्ट हो गए होंगे। कुल मिला के आप देखें तो चार तीन सात और यहाँ पर जो है ये चार या पाँच, लगभग बारह नाम आपके सामने हैं और सेल ऑर्गेनेलीज ही हैं ये। ठीक है, यहाँ पर मेम्ब्रेन की बात करें तो सेल वॉल और आपका सेल मेम्ब्रेन, ये दो पार्ट और है, लेकिन इसका रोल जो भी है वो आप अलग-अलग करके पढ़ेंगे ही, लेकिन उसके अलावा आपने लगभग बारह नाम यहाँ पर ध्यान कर लिए। तो इस तरीके से इस पूरे पार्ट को हमें देखना होगा और फिर हम जाकर के जान पाएँगे एक-एक करके इनके सारे डिटेल्स को कि इसमें भाई कौन सा सेल ऑर्गेनेलीज है, कहाँ का है और इसका क्या काम है। जब तक एक ये पिक्चर नहीं क्लियर होती हमारे दिमाग में कि how much cell organelles are there, what are their names, उनके नाम क्या है, और फिर तब हम अगर एक एक करके पढ़ना शुरू करते हैं तो बात समझ में आने लगेगी, चीजें याद होने लगेंगी। तो इस बात का भी ध्यान आपको रखना होगा। तो फिलहाल के लिए हमने इसको जाना कि सेल्स में क्या-क्या होता है और इसे हम ओवरऑल कैसे स्टडी कर सकते हैं। ये सेल का चैप्टर नहीं हुआ है, सेल को स्टडी करने के लिए एक हमने स्ट्रेटेजी आपको दी, रणनीति प्रदान की है कि आप कम से कम ये जरूर लेके चलें। बाकी डिटेल वीडियोस भी आपको मिलेंगे, आप वहाँ देखेंगे। ठीक है, अब थोड़ी सी बात मैं Cell Division के बारे में करने के लिए कह रहा था, उस पर चर्चा यदि करनी हो तो मैं एक नटशेल में आपको समझा दूँ कि जब भी Cell Division की बात करेंगे तो देख लेते हैं, थोड़ा सा बात करता हूँ आपसे। Cell Division, जब भी हम इस Cell Division की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि आप कितनी हेडिंग पढ़ना चाहते हो। पहले तो आपको यह तय हो जाना चाहिए कि Cell Division होता क्यों है। तो Cell Division for G R four, reason पूछ लेना कोई तो क्यों होता है, तो फिर जी आर फोर। अब क्यों होता है का जवाब हो गया कि growth, reproduction, repair, regeneration, replacement. तो यहाँ पर इसके नाम अगर देखें तो जी फॉर ग्रोथ है, and reproduction. अब अगर हम Cell Division पर आते हैं और यहाँ पर हम काम करना चाहते हैं कि भाई हाँ ये ग्रोथ हुआ, ये चीज हुई, इसके लिए Cell Division होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि Cell Division कंट्रोल होनी चाहिए कि अनकंट्रोल होनी चाहिए। भाई Cell Division हमेशा चलती ही रहेगी, इर्रेगुलर कंटिन्यूअस ग्रोथ होती रहेगी, जो इसका कोई कंट्रोल नहीं होगा तो यही तो कैंसर है, बीमारियाँ। तो इसका मतलब कंट्रोल इज रिक्वायर्ड। तो Cell Division को यहाँ से पढ़ते हुए हम आ जाएँगे, फिर बात करते हैं सेल साइकिल की। सेल साइकिल क्या होगा, जिसमें आपको डिफरेंट फेजेस हैं, mitosis, G one phase, S phase और जी टू फेज। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, सेल साइकिल के दो पार्ट हो गए, एक तो माइटोसिस हो गया और दूसरा हो गया इंटरफेज। इंटरफेज, ये जो इंटरफेज है इसी में तीन पार्ट आ गए आपके, जी वन, एस और जी टू फेज। अब इनके फंक्शंस बड़े आसान आसान से हैं। पहले जी वन मिलेगा तब तो कुछ सिंथेसिस होगी, उसके बाद फिर जी टू में जो बचा कुचा रहेगा वो बन जाएगा, और फिर पूरी तैयारी अगर हो गई तो सेल का डिवीजन फिर से हो जाएगा। ठीक है, अब इस तरह से फिर उसके बाद हम बात करने लगते हैं जब Cell Division, तो ये दो तरह की है भैया, एक तो आपकी माइटोसिस है और दूसरी मियोसिस है। माइटोसिस एंड मियोसिस, समसूत्री अर्धसूत्री विभाजन। अब आप इसको कैसे करते हो, मेरे पास आप जब करेंगे तो मैक्सिमम चार हेडिंग आपको पढ़नी है और पूरा Cell Division कवर। ठीक है, जैसे यहाँ माइटोसिस में आपके पास जो चीजें हैं उसका अगर हम नाम लेना चाहें तो माइटोसिस में आपके पास होती है प्रोफेज, पी मैट से याद करें, पी मैट, पी मैट मतलब चटाई, घोलो, पी जाओ, जो भी समझ में आए कर लीजिए। P mat, prophase, metaphase, anaphase and telophase, बहुत आसान सा है। ठीक है, तो ये पी से प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, यही इसको यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर भी यही होगा, लेकिन ये मियोसिस में दो पार्ट हो जाते हैं, M first and M second. M meiosis first और इधर आपका हो जाता है मियोसिस सेकंड। अब इधर मियोसिस फर्स्ट की जब बात करते हैं तो इसमें फिर से वही आएगा पी मैट, एक बार फिर से, दोनों में ही पी मैट आएगा, दोनों में। इसमें भी आपका पी मैट यानी प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। ध्यान रखेंगे, क्रम से याद करना है, सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको क्रम नहीं याद है तो फिर आपके उत्तर गलत होंगे, इसके क्रम पर भी प्रश्न है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। फिर ये जो यहां पर आता है, इसमें भी मियोसिस फर्स्ट में भी यहां पर इसमें सबके साथ सेकंड लग जाएगा, सबके साथ सेकंड लग जाएगा, सबके साथ सेकंड लग जाएगा, सबके साथ सेकंड लग जाएगा। लेकिन यहां पे फिर से जब आप पी मैट करेंगे तो पी एम ए टी और इन सब के साथ फर्स्ट लग जाएगा। और अगर मैं आपको सिर्फ एक बात कहूं कि आपने केवल एक चीज पढ़ लिया, ये इतना पोर्शन, जैसे ही आपका इतना पोर्शन खत्म हुआ, मैंने कहा ये हो गया भैया, खत्म हो गया, इसी में खत्म हो जाना है। थोड़ा केयरफुल ऑब्जर्वेशन की रिक्वायरमेंट है। इतना लंबा सिलेबस है, इतनी सारी चीजें हैं कि चीजों को थोड़ा कंसाइज करने की जरूरत है। तो वो चीजें जो पूछी जाती हैं या पूछी जा सकती हैं, इसका डिसीजन हम लोग अच्छे से कर चुके हैं, हमें पता है, हम आपको देते रहेंगे, परोसते रहेंगे। तो ये चीज जाननी है। यहां पर सिर्फ एक कंट्रोवर्सी है थोड़ा सा जानने के लिए, वो ये वाला हिस्सा है, प्रोफेज फर्स्ट। यहां पर लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकीटीन, डिप्लोटीन और डायाकाइनेसिस, ये इतनी बातें यहां पर आती हैं। तो लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकीटीन, डिप्लोटीन, डायाका, ये भी क्रम से याद होना चाहिए। सीक्वेंस पूछा गया है इसलिए आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब ये सारी बातें हम एक एक करके टॉपिक वाइज करेंगे, क्योंकि जानकारी होना आपके लिए आवश्यक है ताकि आप कैरी ऑन करें तो बेहतर हो। और जैसा कि आप जानते ही हैं कि बैचेज स्टार्ट होने वाली हैं, तो आप जल्दी जल्दी एनरोलमेंट कराएं और उस हिसाब से हम लोग फिर टॉपिक को आगे कैरी ऑन करेंगे। फिलहाल उम्मीद करता हूं कि आज से के टॉपिक से भी कम से कम 10 से 20 प्रकार के प्रश्न बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंटली बनते हैं और वो आपके लिए सहायक होंगे उसमें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.